आगे देखें कि Elasticity of Supply को अब क्या-क्या चीजें अफेक्ट करती हैं, factors affecting the elasticity of supply. ये 5 नंबर के क्वेश्चन आ जाते हैं, बहुत ही नॉर्मल वे से आप इसको पढ़िएगा। जैसे, अ, नेचर ऑफ commodity. अब नेचर ऑफ commodity क्या होता है कि कुछ कमोडिटीज पेरिशेबल होती हैं और कुछ कमोडिटीज पेरिशेबल नहीं होती हैं। उसका मतलब क्या होता है, पेरिशेबल मतलब वो खराब हो जाएंगी। अगर एक कोई, हम पिछली क्लास में पढ़ रहे थे, कोई टमाटर लेके आ रहा है, अगर वो टमाटर, वो ये नहीं बोल सकता है कि भाई आज टमाटर नहीं बेचता हूं मैं, एक साल बाद टमाटर बेच दूंगा, वो टमाटर खराब हो जाएंगे तुरंत। तो उसके पास उसकी elasticity of selling the good is less, क्योंकि वो डिफर नहीं कर सकता है अपनी सेलिंग। वेयर एज कुछ ड्यूरेबल गुड्स भी होते हैं। तो ड्यूरेबल गुड्स क्या होते हैं, ड्यूरेबल गुड्स को बहुत ज्यादा आप स्टोर करके रख सकते हो। अब किसी ने बुक्स बनाई हैं तो बुक्स आ, उसकी आज सेल नहीं हो रही, ऐसा जरूरी नहीं है कि वो आगे चल के सेल ना हो। हो सकता है कि उसको समझ में आ गया कि आज क्राइसिस है तो मैं आज बचा के रख लेता हूं। पर पेरिशेबल गुड्स के साथ ऐसा नहीं होता है, उनकी इलास्टिसिटी कम होती है। अगला पॉइंट है Time Period. Time Period ये होता है कि लॉन्ग और शॉर्ट पीरियड जो अभी हम देखते हुए आ रहे हैं कि अगर मेरे पास लॉन्ग पीरियड है तो मैं अपनी सप्लाई को चेंज कर सकता हूं, पर अगर बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे मुझे एनुअल फंक्शन के कपड़े बनाने को बोलोगे तो मैं नहीं बहुत ज्यादा चेंज कर पाऊंगा। इससे Elasticity of Supply बदलती है। तीसरा is nature of inputs used. Inputs क्या होते हैं? रॉ मटेरियल्स जो आप यूज करने वाले हैं फॉर the supply, मतलब आप जो सप्लाई करने वाले हैं गुड, उसका रॉ मटेरियल कैसे आ रहा है। अब अगर मेरा इनपुट बहुत ही इजीली अवेलेबल है और एक्सेसिबल है, मेरे को ज्यादा स्ट्रगल नहीं करना पड़ता, तो मेरे को दिक्कत नहीं है उसकी सप्लाई को चेंज करने में। वेयर एज अगर मेरा इनपुट बहुत कॉम्प्लेक्स है, ऐसा मानिए कि मैं एक वॉच बना रहा हूं जो राजस्थान के बीहड़ में मिलता है, ऐसा मानिए, या उसके अरावलीज जो क्लोज बाय उसके फॉरेस्ट हैं, सिर्फ वहां उसका एक ऐसा हीरा मिलता है जो मैं अपनी वॉच में लगाता हूं। अब इसकी एक्सेसिबिलिटी क्या हो गई? इसकी एक्सेसिबिलिटी बहुत ही मुश्किल हो गई। अब इतनी मुश्किल एक्सेसिबिलिटी में अगर कोई मेरे से सप्लाई बढ़ाने और कम करने के लिए मेरे पास आता है तो मैं बहुत ज्यादा उसको चेंज नहीं कर पाऊंगा, इसीलिए नेचर ऑफ इनपुट्स यूज्ड हो गया। अगला हो गया कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। अब अगर हर एक गुड को एक्स्ट्रा बनाने की मेरी कॉस्ट बहुत ज्यादा होती जा रही है, अगर बहुत ज्यादा कॉस्ट है तो मैं नहीं, I will refrain from making those goods. पर अगर वो मुझे सस्ते में, मैं बहुत सारे, अगर मैं 100 बना रहा था और सिमिलर पर यूनिट कॉस्ट पे मैं 200 गुड्स भी बना पाता हूं तो मैं ऑब्वियसली अपनी सप्लाई बढ़ाऊंगा। पर अगर मेरी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाती है, सपोज करिए कि मैं आज 100 गुड्स बनाता हूं, पर अगर मुझे 200 गुड्स बनाने हैं तो मेरी पर यूनिट कॉस्ट, एक कॉस्को की बॉल की कॉस्ट पहले जो 20 रुपए में मैं बना पाता था, अब क्योंकि मेरी मशीन ज्यादा चलने लगी, ज्यादा मेरे को इलेक्ट्रिसिटी लगने लगी, हर चीज मेरे को बहुत ज्यादा लगने लगी, का पर यूनिट कॉस्ट मेरी कॉस्को की बॉल की अगर 40 रुपए आ गई तो मैं उसको सप्लाई बोलूंगा कि रहने दो यार, मैं नहीं बढ़ाना चाहता हूं, मैं इतने पे ही रखना चाहता हूं। अगला हो गया टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन। अब टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन भी या तो कॉम्प्लेक्स हो सकती है या तो बहुत नॉर्मल या इजी हो सकती है। अब कोई बर्फ का गोला अगर बनाने को आया है, उसकी टेक्निक बहुत इजी है, तो वो प्रोबेबली ऊपर नीचे उसके प्रोडक्शन को कर सकता है, उसको बर्फ ही सिर्फ जुगाड़नी है। वेयर एज कुछ टेक्निक्स में लग जाता है, ऐसा इमेजिन करिए कि कुछ सुपर कंप्यूटर लग रहा है, मैं क्रिप्टो करेंसी या कोई एक मतलब बहुत ही हाई फाइव चीज में डील करता हूं जिसको बनाने के लिए सुपर कंप्यूटर्स या बहुत एक्सट्रीम मशीनरी लगती है, तो और वो मशीन के बाद अलग मशीन, अलग मशीन, अलग मशीन, तो बड़ा कॉम्प्लेक्स सा अगर मैंने इकोसिस्टम बना के रखा है तो मैं अपनी सप्लाई बहुत ज्यादा ऊपर नीचे नहीं कर पाऊंगा। वेयर एज अगर बहुत सिंपल टेक्निक है कि मेरे को बस चरखा अपना घुमाना है और कपड़ा बन जाता है, तो मैं अपनी सप्लाई ऊपर नीचे कर सकता हूं। अगला है नेचुरल फैक्टर्स। नेचुरल फैक्टर्स तो क्लाइमेट चेंज को आप सब जानते ही हैं कि कैसे अपने प्रोडक्शन, कभी बाढ़ आ जाती है, कभी बहुत सूखा पड़ जाता है, कभी अर्थक्वेक आ जाता है। अपने यहाँ तो वॉल्केनोज नहीं है, जापान की बात करें तो वॉल्केनोज बहुत है, इंडोनेशिया जापान में, तो वो फट जाते हैं, पूरी इकोनॉमी तहस नहस हो जाती है। तो ये इसका तो इससे भी सप्लाई ऑफ कोर्स अफेक्ट करती है, पर जितने ये थोड़े बहुत भी कंट्रोलेबल, ये तो बिल्कुल ही कंट्रोलेबल नहीं है अनलेस क्लाइमेट चेंज को आप एक फिनोमिनन मानते हैं।